हे गाइस व्हाट्स अप, तो कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to your own channel Deepak Yadav science academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of 11th of November 2020। तो आज है तारीख 11 नवंबर 2020 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे। और गाइस लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये The Hindu Newspaper चाहिए तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav I A S academy. As you can see आप लोगों को यहाँ पर ये चैनल मिल जाएगा। नहीं मिलता है चैनल कोई बात नहीं, इस चैनल का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिंक को क्लिक करो और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पे daily the Hindu newspaper provide कर दिया जाता है। साथ ही साथ जो हमारे न्यूज़पेपर में Currentaffairs आते हैं उसका बैकग्राउंड पोर्शन भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आज हमारे न्यूज़पेपर में सिर्फ और सिर्फ एससीओ का नाम लिया गया है, लेकिन अगर आपको इसका बैकग्राउंड नहीं पता होगा एससीओ है क्या, कितने मेंबर्स हैं और यहाँ पर इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, तो आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो इसका एक बैकग्राउंड एनालिसिस यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है आप लोगों को। तो आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ता-, ताकि आप कोई वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर सको। तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले जैसा एज ऑलवेज हम लोग कुछ क्वेश्चंस लेते हैं डिस्कस करने के लिए और उन सारे क्वेश्चंस का आंसर आप लोग नीचे comment सेक्शन में देते हो। तो उसी तरीके से आज के हमारे जो क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन है, मैं चाहूँगा आप लोग कुछ वर्ड्स लिखना एनजीटी के बारे में, ठीक है। एनजीटी के रिगार्डिंग आप क्या लिखते हो ये मुझे देखना है, आप क्या समझते हो एनजीटी से, क्या काम है एनजीटी का, तो ये बताना मुझे एनजीटी के बारे में। एंड द सेकंड क्वेश्चन जो हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन होने वाला है, जाकर आपको मैप में देखना है इजिप्ट को, ठीक है। आज हमें इजिप्ट को देखना है और इजिप्ट के जितनी भी यहाँ पे इजिप्ट से जितनी भी कंट्रीज़ आप कह सकते हो बॉर्डर शेयर करती हैं, उन सारी नेबरिंग कंट्रीज़ का आपको नेम लिखना है comment सेक्शन में, जिससे पता चल जाएगा कि हाँ आपने जाके इजिप्ट को मैप में देखा है। तो आज के हमारे दो क्वेश्चन हो गए, ईजी हैं दोनों ही, तो आप सभी लोगों को नीचे comment सेक्शन में बताना है, जैसा आप लोग डेली काफ़ी अच्छी तरीके से आंसर देते हो। ओके, नाउ जो हमारा आज का लाइक का टारगेट है वो 400 लाइक्स का टारगेट है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट दिखा सकते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे और डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर 1 पे सबसे पहले बिहार की रिलेटेड news, जो ऐसा आपको पता है इलेक्शन हुए हैं, तो उसे हम लोग कवर नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि यूपीएससी में पॉलिटिकल news नहीं आती है, याद रखना। ओके, नहीं पता है तो याद रखना इसके बारे में, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल रिलेटेड news नहीं पूछता है, पॉलिटिक्स से रिलेटेड। ओके, जो यहाँ पे हमारे, अ, इलेक्शंस वगैरह हैं। नाउ यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा एक और आर्टिकल है, एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर ये नजर आएगा। इस आर्टिकल में बेसिकली बात हो रही है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, इन्होंने एड्रेस करा एससीओ को, एससीओ की summit in presence of Xi Jinping. Xi Jinping कौन है?
जी जिनपिंग कौन है? चाइना के प्रेसिडेंट हैं। ओके, नाउ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये देखो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि हमारे पीएम साहब ने बोला जितने भी एससीओ के मेंबर्स हैं, एससीओ क्या है हमारा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो इसके जितने भी मेंबर्स हैं वो एक दूसरे की सोवरेनिटी को, एक दूसरे की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट करें। ओके, एक दूसरे की टेरिटरी का रिस्पेक्ट करें। ओके, तो यहाँ पर इनके द्वारा ये बोला गया, तो ये यहाँ पे उसके बारे में देख लेना। तो सबसे मेन बात आपको यहाँ पे ये नज़र आएगी, देखो ये सारी चीज़ें बोली क्यों जा रही हैं, क्योंकि अभी इंडिया और चाइना के बीच में एलएसी पर स्टैंड ऑफ देखोगे काफ़ी समय से चल रहा है, काफ़ी समय से इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। कोशिश कर रहे हैं हम लोग राउंड टॉक्स लेकर आ रहे हैं कि भाई कमांडर की टॉक्स हो जाए, कमांडर की टॉक्स कंडक्ट करा रहे हैं, एट्थ, एट्थ राउंड टॉक तक हो चुकी है, अभी हम लोग नेक्स्ट राउंड टॉक की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कोई सॉल्यूशन नहीं निकल के आ रहा है। बेसिकली बात हो रही है उसको देखते हुए यहाँ पे बोला इन्होंने कि भाई हम लोगों को रिस्पेक्ट करनी चाहिए जितने भी एससीओ के मेंबर्स हैं, ठीक है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी मेंबर्स हैं उन सबको एक दूसरे की रेस्पेक्ट करनी चाहिए, उसको एक दूसरे की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की, सोवरेनिटी की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। ओके, ऐसा यहाँ पे बोला गया। ना यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन बन सकता है इंपॉर्टेंट, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है इस आर्टिकल के अंदर में, वो क्या है, एससीओ, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इस तरीके से निकालना है आपको, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है आपके लिए एससीओ के बारे में। तो चलो इसको डिटेल में देखते हैं ये एससीओ है क्या। बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, बहुत से लोगों को पता होगा। नाउ अगर हम बात करें एससीओ की, तो ये फॉर्म करा गया था in the year 2001 and the headquarter at Beijing China. इसके कुछ मेंबर्स हैं, वो कौन-कौन से मेंबर स्टेट्स हैं एससीओ के। यहाँ पे आप देखोगे मेंबर कब, सॉरी इंडिया हो गया, कजाकिस्तान हो गया, China, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, यहाँ पर इसके मेंबर स्टेट्स हो गए। और कुछ ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, इसके चार ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, वो कौन-कौन से हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। ओके, नाउ यहाँ पे मैं आपको कुछ दिखाता हूँ इसमें। यहाँ पे आप लोगों को मैप के अंदर नज़र आएगा, यहाँ पर ये थोड़ी-थोड़ी जो हमारी जगह है, यहाँ पर ये हो गया रशिया हमारा, ये कजाकिस्तान ऊपर की साइड, इंडिया हो गया हमारा यहाँ पर, ये इधर की साइड हो गया पाकिस्तान, इधर जाओगे ईरान हो गया, थोड़ा सा इधर आओगे ताजिकिस्तान, फिर किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान, मंगोलिया, चाइना। तो ये सारे हमारे एससीओ के मेंबर्स हैं। नाउ यहाँ पर आपको देखने को मिली इंडिया और चाइना दोनों ही एससीओ के मेंबर्स हैं। तो ये सब देखते हुए यहाँ पे पीएम साहब ने सारी बातें बोली हैं। नाउ अगर हम बात करें यहाँ पे इसका जो हमारा एससीओ है, ये जो एससीओ बना दिया गया, ये एक ऑर्गेनाइजेशन जो बना दी गई है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, गोल क्या है। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है देखो भाई कि सबके अंदर सारी जितनी भी कंट्रीज हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में, सबके बीच में एक ट्रस्ट को मेंटेन करना, एक म्यूचुअल ट्रस्ट बना के रखना इन सारे मेंबर स्टेट्स के बीच में। नाउ सेकंड हमारा फर्स्ट तो हो गया हमारा एक म्यूचुअल ट्रस्ट बना के रखना।
सेकंड ऑब्जेक्टिव क्या होगा इसका कि देखो प्रमोट करना, प्रमोशन करना, कॉपरेट, कॉपरेशन करना, कॉपरेशन करना किन किन चीज़ों में, पॉलिटिक्स में, trade, economics, science, technology, culture, इन सब के अंदर एज वेल एज एजुकेशन, इन सब के अंदर जो है एक दूसरे का कोऑपरेट करना, एक दूसरे का साथ करना, एक दूसरे का साथ देना, एनवायरनमेंट के ऊपर प्रोटेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे मेन का मेन मकसद क्या है, एक दूसरे को कोऑपरेट करना, साथ ही साथ एक दूसरे का अंदर म्यूचुअल ट्रस्ट मेंटेन करके रखना, उसके बाद जो पीस है शांति बनाए रखना, सिक्योरिटी बनाए रखना, स्टेबिलिटी बनाए रखना अपने रीजन में, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं इनके बीच में। तो मेन मकसद क्या है इसका मैंने आपको बता दिया। एंड यहाँ पे अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, ये जो एससीओ है इसके स्ट्रक्चर, इसमें कौन-कौन आता है, तो एससीओ के अंदर में सबसे पहले देखोगे council of head of state आता है, दूसरा council of head of government आता है, तीसरा काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर आता है, चौथा meeting of head of ministries and departments आता है, इसके अंदर ही काउंसिल ऑफ नेशनल कोऑर्डिनेटर्स आता है और रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर आता है। तो ये सब जो है पूरा का पूरा हमारा एससीओ का स्ट्रक्चर है। नाउ ये एससीओ का आज हमने पूरा का पूरा कंप्लीट टॉपिक कवर कर लिया है, कितने मेंबर्स हैं, क्या ऑब्जेक्टिव है, कैसा स्ट्रक्चर है, कंप्लीट हो गया। अब आपको पता हो गया एससीओ के बारे में कि क्या है बेसिकली एससीओ हमारा। ओके, now page number three पे वही आपको रोज़ाना वाले आर्टिकल दिखने वाले हैं कि जो एयर क्वालिटी है वो दिल्ली में अभी भी आप कह सकते हो ऐसी सीवियर कंडीशन में है सिक्स्थ कॉन्सेक्यूटिव डे पे। लगातार हमें छठा दिन हो चुका है और दिल्ली की एयर क्वालिटी सुधरने में नहीं आ रही है, बहुत बुरी हालत है एयर क्वालिटी को लेकर। तो उसमें यहाँ पर आपको ये दिखेगा, ये आप थोड़ा सा पिक्चर देखो, इसमें इसमें क्या बोला जा रहा है, देखो बोला क्या जा रहा है कि आज के टाइम पे जो ग्रेड, जो हमारा ग्रेड है, ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान, देखो क्या हो चुका है आज के टाइम पे पॉल्यूशन इतना ज़्यादा है दिल्ली में, जो पॉल्यूशन है, पॉल्यूटेंट्स होते हैं एयर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, harmful gases, chemical substances produce हो, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। कौन कौन से मेजर एट पॉल्यूटेंट्स होते हैं मैंने आपको काफ़ी बार बताया उसके बारे में, ठीक है। तो उसमें से जो हमारा सबसे खतरनाक जब P M two point five level जब क्रॉस हो गया है थ्री हंड्रेड माइक्रोग्राम्स तक, तो आप समझ सकते हो यानी पॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। और आप कह सकते हो जब इतने पॉल्यूटेंट्स बढ़ जाएंगे हवा के अंदर, जो हमारी एयर है उसके अंदर अगर इतने सारे केमिकल गैसेस बढ़ने लगे तो ऑब्वियस सी बात है सबसे पहले यहाँ पे आप कह सकते हो कोविड नाइन्टीन के बाद सबसे बड़ी बीमारी एयर पॉल्यूशन से ही प्रोड्यूस होगी। ओके, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये सारी चीज़ें जो हमारी केमिकल सब्सटेंसेस है वो बढ़ते जा रहे हैं, इंक्रीज होते जा रहे हैं एयर के अंदर में। नाउ तो अब यहाँ पर स्टेप क्या उठा रहा है दिल्ली, दिल्ली स्टेप उठा रहा है कि भाई जो ट्रक्स की एंट्री है दिल्ली के अंदर में उसे रोक रहा है अभी, ठीक है। लेकिन जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है, कुछ खाने पीने का जो सामान आ रहा है डेली बेसिस पे, उन सबको नहीं रोकेंगे। बाकी जो हमारा नॉन एसेंशियल सामान है, non essential, non essential commodities हैं, उन सारे ट्रक्स को रोका जाएगा। सेकंड स्टेप क्या उठा रहा है दिल्ली, स्टॉप कर रहा है कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ को, जो भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, क्योंकि उससे भी काफ़ी पॉल्यूशन होगा, कहीं भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है उसको रोक देगा, ठीक है। इंट्रोड्यूस करने वाला है ऑड इवन स्कीम, हालांकि यहाँ पे चल ही रहा था, ऑड इवन स्कीम के बारे में आप लोगों को पता ही है।
जैसे किसी की जैसे मान लो किसी की भी गाड़ी है, किसी की भी गाड़ी है, कार है, तो किसी का नंबर प्लेट में और लास्ट में ऑड नंबर है या फिर लास्ट में इवन नंबर है, तो एक दिन ऑड नंबर वाली गाड़ी चलेगी, एक दिन इवन नंबर वाली गाड़ी चलेगी, तो ये स्कीम चलेगी। तो यहाँ पे इस तरीके से स्टेप उठाए जा रहे हैं कि जो पॉल्यूशन है उसको कंट्रोल करा जाए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन देखने को मिल रहा है। ओके, नाउ इस आर्टिकल में आप लोगों को यहाँ पे अगर इधर नज़र मारोगे तो दो तीन बॉडी ही नज़र आएंगी, सी पी सी बी, ठीक है, दूसरा हमारा कंसेप्ट नज़र आएगा आपको जो कि पढ़ सकते हो आप ए क्यू आई का, ठीक है, और ए क्यू आई के साथ जब मैंने बोला ए क्यू आई तो सफ़र के बारे में भी पढ़ लिया करो। तो ये तीन चार कंसेप्ट हैं आज के जो कि इस आर्टिकल के लिए हैं, और ये सभी कंसेप्ट आप लोगों को पता होंगे। सी पी सी बी चलो स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे हम लोग ऐसे थोड़ा बहुत देखते हैं क्या होता है, ठीक है। सी पी सी बी की फुल फॉर्म क्या है? सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। क्या होता है? जो पॉल्यूशन है उसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे बोर्ड बनाया गया है। तो ऑब्वियस सी बात है, क्या काम है, नाम से समझ में आ रहा होगा, जो भी प्रदूषण है उसको कंट्रोल करने का काम करता है ये। एयर क्वालिटी इंडेक्स, यानी कि ये एक इंडेक्स है जिसके थ्रू बताया जाता है कि एयर की क्वालिटी किस प्रकार की है। एयर की क्वालिटी यहाँ पे कुछ कलर का इंडिकेशन है, ग्रीन हो गया, डार्क ग्रीन, येलो, पिंक, फिर उसके बाद रेड, डार्क रेड, इस तरह का कलर बता देते हैं। अगर कहीं बुरी हालत है, एयर के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स मौजूद हैं, काफ़ी पॉल्यूटेड एयर है, तो उसे यहाँ पे रेड कलर का दे दिया जाएगा इंडिकेशन, ठीक है। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स का काम होता है। ये हमारा day to day air quality index के थ्रू काम करा जाता है। सफ़र का काम होता है कि जो हमारा वेदर फोरकास्ट है उसको करना, वेदर की फोरकास्टिंग करना, पता लगाना कि आने वाले टाइम में हमारा वेदर कैसा रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारी तीनों बॉडीज़ भी साथ में कवर हुई। नाउ बढ़ते हैं आगे। नाउ आगे आते हैं हम लोग पेज नंबर एट के ऊपर। आप लोगों को यहाँ पे यह आर्टिकल दिखेगा। ये आर्टिकल हमारे लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक पर्सनैलिटी जिनका नाम लिया जा रहा है स्वप्ना सुरेश, तो फिर इनका कुछ रिलेशन बताया जा रहा है गोल्ड स्मगलिंग से लेकर, तो इनके ऊपर क्वेश्चनिंग वगैरह करने वाला है, यानी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लंबे लंबे घंटों तक क्वेश्चन पूछे जाएंगे ईडी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये ईडी है क्या, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ईडी। अगर आप लोग अपना यूपीएससी का सिलेबस देखोगे तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ईडी। ईडी मतलब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। चलो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेलिंग बताता हूँ कि यहाँ पर ईडी में होता क्या है। नाउ तो इसके बारे में देखोगे जो ये डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट है या फिर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, ये एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है। ओके, अब ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है तो सारे लॉज वगैरह लागू करती है। रिगार्डिंग विच, कौन से लॉज लागू करती है? इकोनॉमिक क्राइम, ठीक है, जितने भी इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं उसके अगेंस्ट ये बॉडी काम करती है, इतना याद रखना। अब देखो गोल्ड का स्मगलिंग हुआ है, हमारे करंट अफेयर में क्या बात हो रही है, गोल्ड की स्मगलिंग हुई है, तो वो भी कहीं ना कहीं इकोनॉमिक रिलेटेड है। ओके, तो फिर जो इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं इंडिया में उनको हैंडल आउट करती है।
ये पार्ट ये पार्ट है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। इसमें ऑफिसर्स वगैरह कौन कौन से होते हैं? ऑफिसर्स होते हैं Indian revenue service, corporate law service, Indian police service, Indian administrative service, IAS, IPS, IRS, ये सारे जो ऑफिसर्स होते हैं इसके अंदर होते हैं, ठीक है। सब यूपीएससी क्रैक करके ही निकलते हैं, तो जिसकी आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो। ओके, तो ये है हमारा बेसिकली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। याद रखना, नाम है इसका एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, काम है इसका इकोनॉमिक क्राइम्स से इस टैकल आउट करना कि इकोनॉमिक क्राइम्स जितने भी हैं उनको हैंडल करना किस तरीके से। नाउ आगे बढ़ते हैं, फिर पेज नंबर टेन पे आपको आर्टिकल दिखेगा। आपको पता होगा अर्नब गोस्वामी कितना ज़्यादा यहाँ पे news में है, जो कि रिपब्लिक टीवी के यहाँ पे ओनर हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि बहुत ज़्यादा news में है, इनको अरेस्ट वगैरह करा था। अरेस्ट वो कैसे करा था, किस लिए करा था, ये मैं आपको डिटेल में काफ़ी बार बता चुका हूँ, ठीक है। नाउ यहाँ पर आज है इनकी सुनवाई करी जाएगी, सुप्रीम कोर्ट जो है हेयर करेगा अर्नब गोस्वामी की अपील आज के टाइम पर, आज के दिन। यहाँ पे देखेंगे कल क्या आता है न्यूज़पेपर में। ओके, नाउ उसके बगल वाला आर्टिकल यहाँ पे आप लोग को ये नजर आएगा। इस आर्टिकल में बात हो रही है जो हमारे आर्मी चीफ हैं जनरल मनोज नरवणे, ठीक है। तो hopefully of reaching mutual beneficial agreement, यहाँ पे परेशान है भाई, ये भी कोशिश में है सभी लोग कि एक म्यूचुअल बेनिफिशियल एग्रीमेंट हो जाए इंडिया चाइना के बीच में। इंडिया चाइना के बीच में एक ऐसा एग्रीमेंट हो जाए कि भाई दोनों को नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि आज के टाइम पे सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा बुरी है। मई से मई से यहाँ पर आप देखोगे इन दोनों के रिलेशंस काफ़ी ख़राब हैं, आज तक बहुत ज़्यादा ख़राब रिलेशंस देखने को मिले हैं। एलएसी को लेकर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हैं, एलएसी में चाइना घुस कर आता है और आपको याद होगा एलएसी में ही सबसे पहले चाइना स्टार्टिंग करी थी उसने घुस के कराने की, जिसके बाद से हम लोगों को ये डिस्प्यूट देखने को मिले। काफ़ी सारी कमांडर लेवल टॉक्स वगैरह हुई हैं कि भाई इस डिस्प्यूट को जो है ख़त्म करा जाए, एलएसी को एलएसी पर डिसंगेजमेंट करा जाए। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर आप देखोगे जब भी यहाँ पे कमांडर लेवल टॉक होती है उसके बाद कुछ नया झमेला देखने को मिल जाता है। तो अभी उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है कि भाई तैयार हैं, आप देख रहे हैं कुछ सॉल्यूशन निकालें कि एक बेनिफिशियल एग्रीमेंट हो जाए इंडिया चाइना के बीच में, अदरवाइज यहाँ पे फिर स्टेप उठाना पड़ेगा, कोई दूसरा रास्ता ही निकालना पड़ेगा। ओके, नहीं मानेगा चाइना तो। ना बढ़ते हैं आगे, फिर देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। वर्ल्ड पेज पे आप लोग को यहाँ पर ये नज़र आने वाला है। देखो ये एक बाइडन का प्लान कैसा होने वाला है to fix America hinges on change China challenge. देखो अब क्या होने वाला है, इसके ऊपर मैं एक video बनाऊंगा, बट मुझे अभी यहाँ पर टाइम मिल नहीं पा रहा है, तो बिल्कुल भी मैं यहाँ पर कुछ नहीं कर पा रहा हूँ इस समय। ये दो वीडियोस चल रही हैं, मेरी बहुत बड़ी बात है, मैं इसको कंटिन्यू कर पा रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज़ मेरे को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पाता है इस समय, तो बिल्कुल नहीं मिल रहा है। जैसे मिलता है आपको पता होगा मैं काफ़ी सारी वीडियोज़ जो बोलता हूँ अपलोड कर देता हूँ। अर्मेनिया अजरबैजान बोला था मैंने, अपलोड किया, सारी वीडियोस जितनी बोली थी मैंने अपलोड कर दी थी। अभी यहाँ पर मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा है, इस वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। अभी थोड़ा बहुत यहाँ पे फेस्टिवल आ रहा है, थोड़ा बहुत टाइम मिलेगा तो मैं कोशिश करूँगा दो एक दो वीडियोज़ जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का टॉपिक्स है उनके ऊपर अपलोड करने की। तो यहाँ पर देखोगे ये वाला आर्टिकल में बात करी जा रही है जो बाइडन है, तो जो बाइडन का क्या खेल होने वाला है अब यहाँ पर। देखो डोनाल्ड ट्रंप तो गए, काम खत्म, अब जो बाइडन यहाँ पर आएंगे तो इनका क्या इम्पैक्ट होने वाला है। बेसिकली मैं इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहता हूँ कि जो जो बाइडन है उनका क्या इम्पैक्ट होगा इंडिया को लेकर, इंडिया के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। और एक और एक वीडियो बनाना चाहता हूँ यूएसए में किस तरीके से इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। और उसके बाद एक तो आपको यूपीएससी सिलेबस, ये दो तीन वीडियोस है जो कि मुझे कवर करनी है, ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। तो जो बाइडन का इम्पैक्ट ज़रूर बताऊंगा कि मैं इंडिया के ऊपर कैसा होगा, ठीक है, और बाकी नेबरिंग कंट्रीज़ के ऊपर कैसा होगा, रशिया से कैसा होगा, रशिया से सबसे बुरा होने वाला है। और उसके बाद अभी इस समय जो बाइडन के रिलेशन चाइना के साथ अच्छे हैं, ठीक है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अगेंस्ट थे चाइना चाइना से, लेकिन यहाँ पे जो बाइडन के रिलेशंस अच्छे हैं चाइना के साथ, जो बाइडन सही समझते हैं। तो अभी देखने को मिलेगा कि क्या-क्या होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो बाइडन अगेंस्ट हो जाए चाइना के, ये इंडिया को क्या कर सकता है, ठीक है। ये और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रशिया से काफ़ी ज़्यादा ये जो जो बाइडन है रशिया के अगेंस्ट रहते हैं, ठीक है, रशिया के हमेशा अगेंस्ट रहते हैं जो बाइडन। तो फिर यहाँ पे इंडिया को इससे नुकसान हो सकता है, क्योंकि इंडिया जो है काफ़ी सारे आप कह सकते हो डिफेंस प्रोडक्ट्स वगैरह खरीदता, डिफेंस आप कह सकते हो इक्विपमेंट्स वगैरह खरीदता है वहाँ से, तो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लग सकते हैं। उसके बाद पेरिस क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड बात हो सकती है। देखो पेरिस क्लाइमेट आप कह सकते हो, ये जो पेरिस क्लाइमेट का हमारा फैक्ट है, इसमें डोनाल्ड ट्रंप तो बाहर निकल गए थे इसमें से, ठीक है, लेकिन यहाँ पर पेरिस क्लाइमेट चेंज में ये जो बाइडन जो है अभी यहाँ पे आप कह सकते हो पूरी पॉसिबिलिटी है कि वापस आएंगे इसके अंदर, ठीक है, पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट के अंदर में वापस आएंगे। अगर वापस आएंगे तो आपको ये यहाँ पर इंडिया, ये भी पता होगा इंडिया को परेशानी होगी, क्योंकि इंडिया काफ़ी सारा कोल वगैरह इस्तेमाल करता है, तो कहीं ना कहीं इंडिया पे इस तरीके से रिस्ट्रिक्शंस लग सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा ओवरऑल पूरा एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा जो बाइडन का किस तरीके से इम्पैक्ट पड़ेगा इंडिया के ऊपर। ओके, क्या होगा जो बाइडन के रिलेशंस इंडिया के साथ, हालांकि इतने ख़राब नहीं होने वाले, तो बात करेंगे उसके ऊपर, मैं आपको एक बता रहा हूँ, ठीक है। नाउ बढ़ते हैं अपने एडिटोरियल्स की तरफ। चलो एडिटोरियल देखेंगे, सबसे पहले पेज नंबर सेवन देखेंगे। यहाँ पर दो आर्टिकल है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। सबसे पहला आ गया हमारे लिए employment finally an election issue, और उसके बाद दूसरा आर्टिकल आ गया हमारा साइकोलॉजिकल सपोर्ट के बारे में। दोनों डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर ये दिखेगा, मैं आपको एक ओवरव्यू दूंगा, मैं आपको बताऊंगा आर्टिकल में क्या बातें कही गई हैं, ठीक है। आपको देखना है, मैं आपको यहीं भी बताऊंगा आर्टिकल में क्या बातें कही गई हैं, क्योंकि मैं आपसे हमेशा कहता हूं एडिटोरियल डिस्कस करने से पहले ज़्यादा टाइम फालतू चीज़ों पे बिल्कुल मत वेस्ट करना। एडिटोरियल्स लिखे जाते हैं, ये सभी लोगों के लिए लिखे जाते हैं, ना कि एक एस्पिरेंट के लिए लिखे जाते हैं, सभी लोगों के लिए लिखे जाते हैं। इंडिया में सभी पढ़ रहे हैं न्यूज़पेपर, सबके लिए लिखा गया है, तो आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ कवर करनी है। नाउ मैं यहाँ पे बताऊँ आपको, तो बात हो रही है, देखो अभी यहाँ पर बिहार में इलेक्शन हुआ है, तो इलेक्शन के वक्त यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अभी एम्प्लॉयमेंट वगैरह के बारे में काफ़ी कम बात होती है। अभी यहाँ पे सिचुएशन देखोगे ओवरऑल मिला के तो एम्प्लॉयमेंट में एम्प्लॉयमेंट इतना नहीं है, एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा डाउन जा चुका है इंडिया के अंदर, और ये एक इलेक्शन इशू भी बन चुका है। देखोगे आप काफ़ी कल ट्रेंड वगैरह हो रहा था ये कि जो बिहार में क्या हुआ, इलेक्शन के जो नौकरियों के ऊपर लात मार के क्या करा जा रहा है, वैक्सीन्स के ऊपर काम करा जा रहा है। ओके, कि वैक्सीन फ्री में देंगे तो, लेकिन एम्प्लॉयमेंट के ऊपर काम करना चाहिए था। तो एम्प्लॉयमेंट एक सबसे बड़ी यहाँ पे आज के टाइम पे एक प्रॉब्लम है। तो एम्प्लॉयमेंट, तो ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है, ओके, तो उसी के बारे में बात करी गई है। देखो कि आप जब इलेक्शंस वगैरह होते हैं तो लोग कहते हैं कि हाँ रोज़गार देंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे, तो लेकिन यहाँ पर जब आपको पहले से ही देखने को मिलेगा एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे जनरेट होने के कोई चांस ही नहीं हो पा रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पे पॉलिसी मेकिंग्स हैं काफ़ी सारे जो है मिसगाइड वगैरह करती हुई हम लोग को देखने को मिलती हैं। जॉब्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा रेयरली आज के टाइम पे कहोगे तो हैं ना, तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है, बेरोज़गारी वो काफ़ी ज़्यादा आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। हालांकि यहाँ पे बात हो रही है, बहुत से लोग कह रहे हैं, आप कह सकते हो जो भी हमारी चल रही होगी यहाँ पे गवर्नमेंट जो चल रही है, रूलिंग गवर्नमेंट जो चल रही है, वो कहेगी कि भाई कोविड नाइन्टीन की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि डेटा हमारे पास पहले से भी है। तो 2019 से ही यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया। 2019 से क्या अनएम्प्लॉयमेंट हमारे पास काफ़ी टाइम से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, बेरोजगारी काफ़ी टाइम पहले से बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसा नहीं है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पे बेरोजगारी बढ़ी है। हालांकि यहाँ पे कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत बुरा असर पड़ा है, ऑब्वियस सी बात है। कोरोना वायरस की वजह से और ज़्यादा बुरी हालत हो गई है, बुरी हालत को और ज़्यादा बुरी हालत बना दिया है कोरोना वायरस ने। ओके, क्योंकि यहाँ पर देखोगे पहले से अनएम्प्लॉयमेंट था, पहले से बेरोजगारी काफ़ी थी, और कोविड नाइन्टीन के बाद आने के बाद सब कुछ ठप पड़ गया, सब बंद हो गया, को जो बेरोजगारी है वो और ज़्यादा बढ़ने बढ़ती हुई हम लोग को देखने को मिल गई। नाउ बात करें बेरोजगारी के साथ जीडीपी की, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की, वो भी हमारा काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया, इकोनॉमी भी डाउन चली गई है। नाउ देखते हैं कैसे कैसे इन सब चीज़ों को रिवाइव करा जाएगा। ओके, अगर हम बात करें अनएम्प्लॉयमेंट पर्सन की, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट एजुकेटेड यूथ की, और आप कह सकते हो डिसहार्टेंड लेबर फोर्स की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ये सब जो बेरोजगारी है इंक्रीज़ हो चुकी है, अनएम्प्लॉयमेंट ये इंक्रीज़ होता है, लगातार होता हुआ आया है 2018 से। अगर आप लोग कहोगे कि यहाँ ये अनएम्प्लॉयमेंट अब की इसी साल बढ़ा है तो ऐसा नहीं है, 2018 से यहाँ पे बेरोजगारी देखने को मिल रही है। ओके, नाउ तो देखोगे काफ़ी सारे जो पॉलिसी मेकिंग है वो काफ़ी सारा झूठ देखने को मिलता है कि हाँ भाई जो भी गवर्नमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा झूठ दे बोलती है यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट वगैरह को लेकर, कि बोलती है कि हाँ गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी जो जॉब्स वगैरह है वो क्रिएट करी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप देखोगे पिछले कुछ सालों में जो गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी हैं, और आज के टाइम पे देखोगे गवर्नमेंट जो जॉब्स है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से डिक्लाइन होती हुई भी नज़र आई हैं। ओके, काफ़ी सारे सर्वेस वगैरह हुए उनके द्वारा यहाँ पे सर्वेस वगैरह के थ्रू यहाँ पे बताया गया जॉब्स के अंदर डिक्लाइन देखने को मिला है, जॉब्स जो है वो कम हुई है as compare to the previous years. तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ता हुआ नजर आया है, उसी के बारे में बात हो रही है। और आप देखोगे जो इलेक्शन वगैरह में कितनी बढ़ा चढ़ा के बातें बोली जाती हैं, कितना झूठ बोला जाता है कि हाँ भाई इतना रोज़गार हमने बढ़ाया है, इतना कुछ हुआ है, एम्प्लॉयमेंट के ऊपर यह काम करेंगे वो काम करेंगे, एक बार सरकार आ जाती है तो सब काम पीछे चला जाता है, सब काम भूल जाते हैं जितना कुछ बोला जाता है। ओके, तो यहाँ पर उसी के बारे में बात करी गई है। एम्प्लॉयमेंट एक इलेक्शन इशू भी है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, तो आप याद रखना, खासकर इसके बारे में याद रखना जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आया है। और उसके और यहाँ पे ये भी याद रखना कि जो कोविड नाइनटीन, ये वो सबसे ज़्यादा बोला ये जा रहा है इस टाइम कि कोविड नाइन्टीन की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये बात याद रखना, कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं, बहुत पहले से हमारा अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ओके, नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा। देखो यहाँ पे एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट देने को यहाँ पर दे एक प्रोवाइड कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब ये होगा क्या, यहाँ पे मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। इस आर्टिकल में बेसिकली बोला क्या जा रहा है। देखो अभी पहले से ही लोग कितना परेशान थे, ठीक है, बेरोजगारी चली रही है कंट्री में, उस वाले आर्टिकल से रिलेट करो जो हमने पढ़ी पढ़ा है, ठीक है। अभी बेरोजगारी चली रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा ही है, ठीक है, तो उससे काफ़ी ज़्यादा लोग पहले से चलो परेशान है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन आया, कोविड नाइन्टीन ने और कमर तोड़ दी, लोग और ज़्यादा परेशान हो गए। कोविड नाइन्टीन का एक डर बैठ गया लोगों के अंदर, डर के मारे आपने काफ़ी सारी न्यूज़ पढ़ी होगी, मैंने स्टार्टिंग में कवर किया था जब कोविड नाइन्टीन शुरू शुरू में आया था, तो उसके बारे में काफ़ी सारी न्यूज़ आ रही थी, लोग डिप्रेशन में चले गए हैं कि इसके डर के मारे, लोगों ने सुसाइड कर लिया इसके डर के मारे कि भाई मैं इन्फेक्ट हो गया, क्या होगा अब, क्या होगा अब कुछ नहीं होने वाला, क्या क्या पॉइंट ऑफ व्यू थे लोगों के, ठीक है, ये सब हमने डिस्कस करा है ऑलरेडी, क्योंकि काफ़ी सारे एडिटोरियल्स स्टार्टिंग में आए थे कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड। तो उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है कि भाई लोगों का हौसला बहुत ज़्यादा टूट चुका है इस कोविड नाइन्टीन के फियर की वजह से, डिप्रेस्ड हो रहे हैं लोग, ठीक है, सुसाइड कर रहे हैं लोग। तो उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है कि हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना पड़ेगा, एक हम लोग मेंटल सपोर्ट दे सकते हैं, क्योंकि एक मेंटल सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा दूसरे बंदे की। उसे भाई हम लोग आराम से बैठकर अगर समझाएं, मान लो अगर कोई पर्सन जा रहा है सुसाइड करने, अगर उससे पहले आप उसे, आप कह सकते हो कि उससे अगर बात करो आप, ठीक है, उससे अगर बात कर सकता है कोई पर्सन तो उसका मन हल्का होगा। वो सुसाइड क्यों करता है, वो डिप्रेस्ड होकर अकेला होने के बाद ही उसके दिमाग में ये सारी बातें आएंगी, उसके बाद ही वो ये कदम बढ़ाएगा सुसाइड करने के लिए। अदरवाइज यहाँ पे अगर वो बात करे किसी से, किसी से बात करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकलेगा, तो वो उसके द्वारा ये स्टेप नहीं उठाया जाएगा। ओके, तो क्या करना पड़ेगा, एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट देने की यहाँ पे बात हो रही है, एक सपोर्ट मिल जाए पर्सन को तो फिर यहाँ पर ये सिचुएशन सुधर सकती है, जो कि आज के टाइम पर देखी जा रही है, काफ़ी ज़्यादा लोग डिप्रेशन वगैरह में जा रहे हैं। ओके, खासकर हम लोग चिल्ड्रन के बारे में बात करें आज के टाइम पे, तो बच्चों के बारे में बात करें तो उनके बारे में भी हम देखें, कोविड नाइन्टीन चला तो इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन वगैरह देखने को मिल रहा है, तो उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है कि भाई एक, एक सपोर्ट मिले उनको, एक मेंटल सपोर्ट मिले, उनकी मेंटेलिटी स्ट्रांग हो, क्योंकि सुसाइड वही करता है जिसकी मेंटेलिटी बहुत ज़्यादा वीक होती है। ओके, तो यहाँ पर मेंटेलिटी स्ट्रांग करने की बात हो रही है, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ये आर्टिकल था। नाउ आगे चलते हैं हम लोग, उसके बाद हम लोग यहाँ पे एडिटोरियल पे पेज नंबर सिक्स पे यहाँ पे ये वाला आर्टिकल डिस्कस नहीं करेंगे, पॉलिटिकल रिलेटेड आर्टिकल है, पॉलिटिक्स रिलेटेड। नेक्स्ट जो है यहाँ पर इस वाले आर्टिकल को देखेंगे, भाई ये काफ़ी घिसा पिटा आर्टिकल है, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। Strengthening public health capacities in disasters. Okay, again COVID nineteen की बात हो रही है। देखोगे कोविड नाइन्टीन अभी यहाँ पर कितनी तेज़ी से फैला, उसके बाद विंटर आ रहे हैं, तो विंटर में एक और डर है कि दूसरा झटका लगेगा कोविड नाइन्टीन का, दूसरी बार स्पाइक देखने को मिलेगा, काफ़ी तेज़ी से कोविड नाइन्टीन बढ़ता हुआ हमें नज़र आ सकता है। दूसरा एक हमारा रिएक्टिव अप्रोच क्या हो सकता है कि भाई जो डिज़ास्टर है मैनेजमेंट एक्ट्स वगैरह हैं, जैसे इंडिया में डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है, उसके ऊपर और ज़्यादा काम करना पड़ेगा जिससे हम लोग इन डिज़ास्टर्स को, इन कोविड नाइन्टीन को टैकल कर पाएँ। ओके, फिर क्या करना है, जो पब्लिक हेल्थ कैपेसिटी है डिज़ास्टर मैनेजमेंट में उसको स्ट्रेंथ करनी है, उसको और ज़्यादा मजबूत करनी है। जैसे मैंने बताया, अगर हमारा पब्लिक हेल्थ सिस्टम मजबूत होगा तो ऑब्वियस सी बात है कोविड नाइन्टीन क्या कोई सी भी बीमारी आने वाले टाइम में आएगी तो हम लोग ईजिली टैकल आउट कर पाएंगे। और आपको देखने को मिलेगा कि भाई public health, health infrastructure, health system, सब चीज़ की धज्जियां उड़ा दी है कोविड नाइन्टीन ने, क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इतने हॉस्पिटल्स नहीं थे, इतनी हमारे पास फैसिलिटीज़ नहीं थी, बट इस कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी कुछ प्रोग्रेस में देखने को मिला है। तो ये सब हम लोगों को और ज़्यादा इंक्रीज़ करना पड़ेगा, डिज़ास्टर मैनेजमेंट को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, जिससे कि हम लोग आगे बढ़ सकें। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, जो गवर्नमेंट है उसे बढ़ाना पड़ेगा, अपना पब्लिक हेल्थ सिस्टम उसको अच्छा करना पड़ेगा, सारे सरकारी काम और ज़्यादा स्ट्रेंथ करने पड़ेंगे। ठीक है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स वगैरह और ज़्यादा क्वालिटी वाले बढ़ाने पड़ेंगे, क्योंकि अगर हम बात करें प्राइवेट सेक्टर की तो प्राइवेट सेक्टर में ये सारी चीज़ें जब भी आती हैं तो फिर महंगाई बढ़ जाती है। आप देखोगे कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पर कितना हाई बिल जा रहा था, एक एक रात का काफ़ी काफ़ी सारा चार्ज कर रहे थे वो लोग। ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी सारे ड्रॉबैक्स हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। तो फिर एक स्टेप ये भी उठा सकते हो कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है या फिर आप लोगों को इस टाइम की सिचुएशन दिख रही है तो उसमें पब्लिक और प्राइवेट मिलकर काम कर सकते हैं, जिससे और अच्छी तरीके से हम लोग काम कर सकते हैं और अच्छी तरीके से कोई भी प्रॉब्लम आएगी उसे टैकल आउट कर सकते हैं। ठीक है, कैसे कर सकते हैं, जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनका थोड़ा सपोर्ट करेगा, जो हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं गवर्नमेंट हमारी सपोर्ट करेगी, और दोनों मिलकर काम कर सकते हैं एक लेवल तक, जिससे कि आ-, आने वाले टाइम पे भी और ज़्यादा जो हमारे कोई भी ऐसा वायरस आता है, कोई भी ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, स्प्रेड होती है, तो फिर उसको टैकल आउट ईजिली कर पाएंगे हम लोग। ओके, तो सबसे बड़ा स्टेप यहाँ पर ये हो सकता है। अदरवाइज जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम उसको बढ़ाना पड़ेगा, गवर्नमेंट को अपने इंफ्रास्ट्रक्चर्स के ऊपर काम करना पड़ेगा। ओके, अगर पब्लिक हेल्थ सिस्टम अच्छा होगा तो ऑब्वियस सी बात है आने वाले टाइम पे हम लोग भी अच्छी तरीके से सारे डिजास्टर को मैनेज कर पाएंगे। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यही बोली गई है कि भाई एक नोवल कोरोना वायरस ये आया, इसने बहुत कुछ सिखाया है, लेकिन अगर आपको इसको सीखते हुए भी हमने आने वाले टाइम में कुछ नहीं सीखा ना, कुछ नहीं करा, तो आने वाले टाइम में और ज़्यादा हम लोग को प्रॉब्लम फेस करने की, अ, फेस करने को पड़ सकती है, ऑब्वियस सी बात है। प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर को बनाए जाएं, ठीक है, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर अगर बनेंगे डिजास्टर को मैनेज, मैनेज करने के लिए, तो ये एक हमारा काफ़ी अच्छा स्टेप हो सकता है हेल्थ सिस्टम को बिल्डअप करने के लिए। ओके, तो उसी के रिगार्डिंग बात है, आप यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ यही लिखा हुआ है, तो आपको एक आइडिया मिल गया है किस चीज़ के ऊपर बेसिकली बात हो रही है कि जो हमारा, अ, पब्लिक हेल्थ सेक्टर है, पब्लिक हेल्थ कैपेसिटीज़ हैं, उनको बढ़ानी पड़ेगी, गवर्नमेंट को अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। ओके, ना उसके बाद नेक्स्ट आप लोग को यहाँ पर ये नजर आएगा, कल मैंने ये आर्टिकल डिस्कस किया था कि भाई एक वैक्सीन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, वो फेज थ्री ट्रायल में चल रही है, तो देखेंगे इसके रिजल्ट्स कैसे आते हैं, ठीक है। तो ये जो वैक्सीन है ये किसकी है, पी फाइजर कंपनी की, ठीक है, एक ड्रग कंपनी है पी फाइजर, ठीक है। इसने अनाउंस किया है अपना, एक बोल रहा है कि बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है, ये जो उसकी फेज थ्री ट्रायल में एक वैक्सीन चल रही है कोविड नाइन्टीन की, उसका एक बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। तो देखेंगे यहाँ पे क्या क्या आएगा। तो उसी के रिगार्डिंग बात करी गई है, India India must improve its cold chain infrastructure to avail benefits of new vaccines. यानी कि देखो सब कुछ अच्छा है, वैक्सीन बनेगी ज़रूर बनेगी, सारी कंट्रीज काम कर रही है, वैक्सीन ज़रूर बनेगी, लेकिन यहाँ पे इंडिया के साथ एक प्रॉब्लम आने वाली है अगर वैक्सीन बन जाती है तो। इंडिया के पास स्टोरेज का सिस्टम ही नहीं है, इंडिया के पास यहाँ पे स्टोरेज का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है। तो इंडिया को अपने स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करना पड़ेगा, उसे ऐसा कुछ करना पड़ेगा जिससे कि वैक्सीन कहीं स्टोर करी जा सके, क्योंकि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वैक्सीन चाहिए होगी। ओके, तो उसी के रिगार्डिंग बात करी जा रही है। नई नई वैक्सीन्स तो बन रही हैं, लेकिन इंडिया के पास अपना स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो स्टोरेज बढ़ाना पड़ेगा, एक कोल्ड कोल्ड चेन स्टोरेज बनाना पड़ेगा जहाँ पे वैक्सीन लंबे समय तक सही रहे। ओके, तो यहाँ पर उसी के रिगार्डिंग बात हुई। उसके बाद यहाँ पे फाइनेंस कमीशन के रिगार्डिंग बात हुई है, और इस वाले आर्टिकल को आप लोगों को देखना है सुबह आज की पाँच बजे वाली वीडियो की, जो सुबह पाँच बजे वीडियो अपलोड होती है हमारे चैनल पर Daily Current Affairs के नाम से, तो उसको जाकर देखना। चैनल आप यहाँ पे नीचे Deepak Yadav I S academy लिखा होगा बीच में, उस पर क्लिक करो, चैनल आपको खुल जाएगा। उसमें आज का इलेवेंथ नवंबर का जाके Daily Current Affairs देख लेना, और उसमें जो है ये मैंने ये वाला आर्टिकल डिटेल में कवर किया है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट जो है वो पे करी है, रिपोर्ट जो है वो सबमिट करी है हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, सरकार को, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को अपनी जो रिपोर्ट सबमिट कर दी गई है। अब उस रिपोर्ट में क्या-क्या बोला गया है मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, इस वाले लेक्चर को जाकर देख लेना और देखा करो उस वाले लेक्चर को, क्योंकि वो लेक्चर भी इतना ही इंपॉर्टेंट है जितना न्यूज़पेपर एनालिसिस, क्योंकि उस पर मैं बहुत काम करता हूँ, उस पर बहुत इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो कंटेंट ला के मैं आप लोगों को देता हूँ। ओके, तो गाइज इसी के साथ हुआ आज का हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। आई होप आप लोगों को मज़ा आया होगा, और मज़ा आया होगा तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि कोई वीडियो की नोटिफिकेशन आप मिस ना कर सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.